यह औसदी है यह किस चीज की आउसदी है हमारा जी इसी बात जी हां पॉंडलाइसिस है जी पैरालेसिस पैरालाइसिस अच्छा वह से गुर्णा का दरध है जी हो यह एक ऑगर असली भाव लेना है आपको वन में जंगलों में ही आपको मिलेगा यहां निशिंत भाव से आप भकति कर सकते हैं साधना कर सकते हैं इसी लिए घने वन में जंगल में आज भी बहुत सारे पूजी संत महराजी जो साधना और तपस्या करते हैं हमारी कोशिस है हमारे चेतन साथी भाई की कोशिस है कि आप सब को उसी घने वन जंगल के पूजी संत महराजी के दर्शन कराएं जिस दर को देखने के लिए आपकी अखिया तरश जाती है यहां आप एक तरफ देखिए तो हर तरफ आपको जंगल ही जंगल दिखाई देगा सुदूर तक आपको कुछ भी नहीं दिखाई देगा क्योंकि यह सब सारा जो वन है हमारे काना का है हमारे कनहिया का है यहां भक्ति मिलती है तो यहाँ पर बहुत सारी ऐसी आवसदियां भी मिलती है बहुत सारी ऐसी जड़ी बूटियां भी मिलती है जो आपके रोग को आपके दोस को आपके मन के विकार को सब जो हटा देती हैं समाप्ट कर देती हैं आपको रोग मुक्त कर देती हैं क्योंकि चरड़ पड़े हैं रज पे हमारे कनहिया के हमारे ठाकुरजी के और इसी लिए यहां का हर चीज जो भी हो चहलता पता जो भी यहां का कड़-कड़ यहां का रज-रज सब अम्रत है तो आए तलास करते हुए चलते हैं पूज़संत महराजी जो जिनके दर्शन करके हम सब पहुचेंगे फिर और उनसे फिर बात्चीत करेंगे, यहाँ पर देखें, नंदी महराजी भी खड़े हैं, सांतेचित भाव से, क्योंकि जंगल के नंदी महराजी हैं, तो इनका दर्शन दूर से ही करना ठीक रहेगा, उचित रहेगा, तो नंदी महराजी को पडाम सांतेचित भाव से यहाँ पर खड़े हैं, और खुटिया में प्रिवेश करते हैं, देखते हैं पूजी महराजी का दर्शन करने के बाद, फिर आप सब को जो है, मैं दर्शन कराऊंगा, एक बार पुन है, आप सबसे निवेदन हैं, आप सबसे आग रहे हैं, कि हम लोग बहुत महनत करते हैं, हमारे सम्मंदी सब को सेयर करिए, और जो महानगरों में रह रहे हैं, जो बड़े-बड़े मेट्रो सिटी में रह रहे हैं, उन तक भेजने की कोशिस करिए, कि वो जान जके कि असली भारत क्या है, असली भारत का दर्शन क्या है, और भारत कहां वसता है, भारत जंगलों में वसत उनके आसिरवाद में वस्ता है तो इसलिए जरूर दर्शन आप सब जरूर करिए शेयर करिए एक और निवेदन आप सब से है करवध निवेदन है कि सनातन की इस यात्रा में आप सब सहयोग जरूर करिए जिससे हम सब और मजबूती से और आत्म बल से इस यात्रा को आगे ब इन पर आप सब को QR कोड दिखाई दे रहा है उसमें जरूर कुछ ना कुछ अरपड करिए जिससे हम सब सनातन की सियात्रा को आगे बढ़ा सके तो आईए पूज्य महराजी के तरब दर्शन करने के लिए चलते हैं यहां बहुत गए हैं महराजी के पास जैहो महराजी यहां कुटिय का दर्शन देखिए महराजी के पूज्य कुटिया का दर्शन और यहीं से शेवा करते हैं महराजी यहीं से भक्ति करते हैं यहां का भाव पूड दर्शन आपकर करते हैं कुटिया का भक्ति भाव में लीनी हैं साधना और तपस्या करते हैं पूज्य महराजी महराजी बहुत बहुत दंडवाद प्रणाम जी महराजी क्या सुन नाम है हम रुकर संत विलस किसनों दास यह पूरा मैं देख रहा हूं हर तरफ वनी वन है हर तरफ जंगली जंगल जो भी आता है मुझे लगता भक्ति रस तो मिलता है है लेकिनों कर दो देख को दिरना का स्टान है य। हड़ा रुक्ति अखकर सुस्टा होता है जी जी जीसन एंच बीजुक्त देख हो रहतर ही दिया है सब्केर मुचन लेजूट बहुत काम होता है और इसे कैसे तैयार करते कितने दिन में तैयार होता है इसे बहुत जड़ी पूरी जड़ी बूटियां डालते हैं इसमें देख सकते हैं यह बहुत सारी जड़ी बूटिया है महराजी ने इसमें तमाम तरह की जड़ी बूटिया डाली होई है शेकड़ों तरह की जड़ी बूटिया है जो जंगल से जो जंगल से लेकर आते हैं महराजी और तब तैयार करते हैं और 6-7 महीने में तैयार होता ह पूरे जंगल की जड़ी बूटियों के आते हैं कुलरnd कर लाते हैं जी करीबं सो पचास जड़ी बूटिया होती है वहुलर को रहती है ने क ratings of Texas ने में खोचते हैं ले आते हैं और फिर उसके बाद खठा करते और फिर बनाते हैं तो ना भर नोग तो जो पेरालिसिस के लोग हैं जिनने लकवा कहते हैं पच्छा गात कहते हैं वो ठीक हो जाते हैं इसे हाथ पेर चलना बन जाता है और कई बार तो बिश्टर से भी नहीं उपाते हो जी राधा जी की क्रेपा है बहुत सारे लोग हैं महाराजी जो कहते हैं उनके बदन में शरीर में बहुत दरद रहता है अच्छा दवा ना करें यह तेल का मालिस करें तो ठीक हो जाएदा जी तो बता रहे हैं जैसे बता रहे हैं कि राधारानी किरपा है इसके सब राधारानी किपा हो चाड़ा कुछ नहीं होता है हम कुछ नहीं जाना इसके राधारानी जैसे महाराज जी जो भक्त गड़ाते हैं तो उन्हें कैसे फिर बताते हैं किस तरह से उन्हें ये देते हैं किरपा राधा ये इसे के देता वो किपा हो जाएंगे अच्छा उन्हें जब देते लगाते हैं तो उनके उपर जो इपा हो जाती है यह सब भक्तों के लिए कि जो भी आते हैं तो उन्हें जो सरीर का जो रोग है दोस है सब सबसे चलिए लेकिन ये जड़ी बूटियां आपको बड़े मुश्किल से मिलती है जंगलों में जने तलासते हैं तो सब जंगल में रहे था इसके गुलने गुलने को इसके मिल गया अच्छा और लोग तो नहीं पहचान पाएंगे लेकिन आपको मालूम है तो ट्रेनिंग होता है फिर उसे कठा करते हैं लाते हैं चुनते हैं और फिर उसे बनाते हैं यह कितने दिन तक चलता है यह जुग जुग चलता हूँ जुग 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 चलता हूँ अच्छा यह कभी वो नहीं होगा और इसमी में बनाते जाएंगे और वो करते जाएंगे तो यह आप देख सकते हैं जो जड़ी बुटी से जो महराजी ने औुशधी तैयार की है उस औुशधी के बारे में ये बता रहे हैं कि राधारानिकी इन पर क्रपा बहुत है और जब भी पूजन करते हैं पुजापाट करते हैं तो महराजी फिर इनमें जो है मंत्रो चार कर तो मैं सारा विस्तार कर देता हूं और फिर उसके बाद जो है तमाम तरह की जड़ी बूटियां सैकड़ों तरह की जड़ी बूटियां इसमें मैं देख रहा हूं कि इतनी सारी जड़ी बूटियां हैं सब पेड़ पौदे की हैं कोई जड़ की हैं तो अलग-अलग सदी को ज तो फिर जो है यह तेल लगाने से आपके बदन का दर्द पूरी तरह खतम हो जाएगा पच्छागात लकवा है कई बार हाथ काम नहीं करते कई बार उठते नहीं है तो महारा जी बताते हैं कि इसके मालिस करने से दीरे दीरे आपके हाथ जो है वो चलने लगते हैं बाकी और स इस से होता है, तो वो सारे दर्द भी इस अवसदी से समाप्त होते हैं, तो जब आप ब्रज का दर्शन करेंगे, तो जैसे मैंने पहले भी बताया, और वीडियो में भी मैंने बताया है, कि ब्रज के दर्शन में आप चलते जाएंगे, ब्रहमर करते जाएंगे, तो ऐसे सिद संत भी मिलेंगे जो आपको भक्ती मार्ग पर भी ले जाएंगे और आपको ले जाएंगे आपके रोग दोस्त को मुक्त करने के लिए आपको मलब सकती भी प्रदान करेंगे आपके सरीर को भी मजबूत करने का काम करेंगे मैंने पहले भी वीडियो में बताया है कि हमारे संत गड़ रिसी गड़ असली बैग्यानिक वही हुआ करते हैं वही जो सोद करते हैं वही रिसर्च करते हैं रिसर्च करते ही उनका नाम पड़ गया रिसी तो ऐसे रिसर्च गड़, ऐसे रिसी गड़ जंगलों में रहते थे जो भी आते थे भक्त गड़, साधक गड़ उनको बिठाते हैं आदर के साथ जैसे पूज महाराजी ने हम सब को बिठाया हुआ है और फिर उसके बाद उन्हें सदी देते हैं फिर उन्हें फल देते कोई पत्ती बता देते कि इसका पान कर लो तुम्हारा ये कष्ट दूर हो जाएगा और तभी तो देखिए हमारे देवतागड हमारे जो देवगड हैं हमारे जो महा पूरुष हैं जो हमारे भगवान हैं सब कितने स्वस्त और कितने हश्ट पुष्ट होते हैं जो हमारे राजा महराजा होते थे वो क्यों रिषी गल रखते थे अपने हाँ क्यों संतगड के चरलों में दंडवत हो जाते थे वो इसलिए क्योंकि रिषी गल भक लोगों के कष्ट का निवारण करते हैं तो आप सब को भी अगर जरूरत है तो आप सब हमारे कमेंट सेक्षन में बता सकते हैं जिससे महराज जी के पास पहुच कर आप सब को यह जो आउसदी है वो प्राप्त हो जाए और इस यात्रा में फिर मुने पुने कहूंगा कि झामी का सकते हैं तो इस यूदर कि महा जिए। और इस बमजा जवच हैं जब सकते हैं जब हल्दी मुने क्षपाइपसके।